कि येए Cinema के एक मक्री है मक्री ने एक मक्खी को अपना शिकार बनाया है जिसे के आप देख सकते हैं और दीरे जीरे अपने पाचक रस वो उसके अंदर डाल करके और फिर उसके जो शरीर के अंदर जो प्रोटीन और हैं वो मुख रूप से प्रोटीन जब गल जाते हैं डिजॉल्व हो जाते हैं उन पाचक रसों में जो एंजाइम्स होते हैं और एंजाइम्स जब प्रोटीन को गला दे जाते हैं और वो मकडी वापस मक्खी के शरीर से अपने अंदर पोशक तत्तों को खीच लेती है इस प्रकार से अपना पोशन करती है और यह देखिए इसने पकड़ा हुआ है मक्खी को इस मकडी ने और इस मक्खी को पकड़ करके यह अपना भोजन जो है यह कर रही है बना रही है कि इस मकड़ी ने इस मक्खी को पकड़ा हुआ है और इस मक्खी को पकड़ करके यह अपना बोजन बना रही है खुड़ा कैमरे के आने से इसकी जो भोजन करने में थोड़ी से इसको समझ में आ रहा है क्योंकि यह बहुत ही sensitive होते हैं बड़े सम्वेदन शील होते हैं कि कोई जब तक यह अपना भोजन ग्रहंड पूरा अंदर कर नहीं लेते भोजन को ग्रहन नहीं कर लेते तब तक ये डरते रहते हैं कि इन से इनका भोजन न छिंजाए तो ये बड़ी सतर्क भी है और लगातार मूवमेंट कर रही है कैमरे के आने से ये देखिए ये इसने मक्खी को पकड़ा हुआ और धीरे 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 इसको ये इसके जो पोशक तक तक हे उनको ये चूस रही है ये देखिए इसने अपनी पोजिशन भी बदली मक्षी जो आगे से थी अब इसको पीछे वाला हिस्सा अपने मूं में लिया जो इसके पिछे मूह में doğru men था आप वहुसमें पुलटकर पीछे वाला हिस्सा अपने उमों में लiया ह वो हिस्सा भी है उसको भी उसका भी भोजन करके उसको भी पोशक्तत वहां से भी प्राप्त करने का प्रयास कर रही है यह मकड़ी मक्खी के तो प्राण पखेर ऊड़ चुके हैं